सुभा से शाम तक बस तेरा नाम है से स्टैज पर परफॉर्म करते हुए बाशा ने जिस तरीके से लखन को गले लगाया जी दावा किया जा रहा है कि बाश्या ने लखन और नीटू को अप्रोच किया है अपने अगले सॉंग के लिए अब इन बातों में कितनी सच आ Gian ओं तुह निध लिए टो फैन्ट में नीटो और लखन सोशल मीडिया पर जाने माने स्टार्जें एसी में उनके विडियो को उनके व्लॉक्स को फैन्स का बहुत इंतजार रेता है और नीटो और लखन भी कोई कमी नहीं चोड़ते हैं बहतर से बहतर content देने में क्योंकि वो जानते हैं कि उनकी दुनिया उनकी fans हैं उनके fans के वज़ा से ही आज लखनीत हैं और लखनीत अपने fans का बहुत अच्छे से खयाल भी रखते हैं मुमी चुल के दोरान जिस तरीके से जो नीतू लखन है वो enjoy करते नजर आए हैं हर तरीके से अपना दम दिखाते नजर आए हैं fans को नीतू लखन का ये अंदाज भी काफी बाया है और बाश्या के साथ में तो जिस तरीके से लखन और नीतू ने इंजॉई किया है और बाश्या ने दोनों को जिस तरीके से प्यार दिया उसके बाद तो फैंस बहुत जादा खुश हो गए स्टेज पर जिस तरीके से लखनीत और बाश्या ने धहमाल मचाया उसके बाद तो लखन और नीतू के चेहरे पर जो खुशी थी वो साफ नजरारी थी और ऐसा होना भी चाहिए क्योंकि इतने टाइम की महनत का फल अब जाकर दोनों को मिल रहा है लखनीत का यहां तक पहुँचने का जो सफर था असान नहीं था दोनों ने स्टार बनने तक की जो रहा है बहुत मुश्किल से पार की है बहुत जादा महनत की है खासकर नीतु की बात करें तो नीतु ने यहां तक पहुँचने का जो सफर है काफी स्टुगल के साथ पार किया है आपको बता दे नीतु बिस्ट और लखन रावर सोशल मीडिया पर जाने माने स्टार्स है और ऐसे में दोनों के व्लॉक्स को फैंस बहुत जादा प्यार करते हैं मुम्मई में जाकर जिस तरीके से बात्षा के साथ लखनीत ने धमाल मचाये उस पर क्या किया ना चाहते हैं आप जो भी आपकी राय है हमारे कॉमेंट सेक्शन में आकर जरूर बताएं अगर आपने फिल्मे बीट को अभी तक सब्सक्राइब नहीं क्या तो कर लीजिए आप हमारा ये वीडियो फेस्बुक पेश पर देख रहे हैं तो उसे भी लाइक कीजिए बॉलिवुजो टीवी से जुड़ी तमाम खबरों के लिए आप देखते रहे हैं फिल्मे बीट